हाँ नमस्कार मित्रों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस समय पूरा विश्व एक महामारी से जूझ रहा है और हमारे एक मित्र हैं संदीप कप्तान जी, जिनका एक निवेदन था कि आपको बहुत सारे लोग सुनते हैं, देखते हैं, तो आप भी इस पर कुछ कहिए। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत भीड़ आ चुकी है सोशल मीडिया पर इन संबंधी बातों की, जो लोग सुन भी रहे हैं, प्रसारित भी कर रहे हैं, बहुत कुछ कह भी रहे हैं। तो <clears throat> मैंने सोचा कि शायद इतना लोग जब कर ही रहे हैं तो कौन हमें सुनने वाला है। और दरअसल इन दिनों मेरी स्थिति भी <clears throat> बेहद अच्छी नहीं है, <clears throat> इसीलिए फिर भी आप लोगों के बीच हूँ और दो शब्द कहना चाहता हूँ कि इस समस्या से समस्त राष्ट्र, समस्त विश्व, सब लोग जूझ रहे हैं और सबका जो चित्त है, मन है, कामकाज है, ध्यान है, सब इधर ही लगा हुआ है। सब लोग इससे जल्दी से जल्दी छुटकारा पाना चाहते हैं ताकि समस्त व्यवस्थाएं सुचारू रूप से पहले की तरह लौट आएँ। तो इस पर मेरा यही कहना है <clears throat> कि इस समय का सदुपयोग करें। अपने आसपास अपनी जितनी भी रचनात्मकताएं हैं, जितनी भी समस्याएं हैं जो इस समय अकेलेपन में हो सकती हैं दूर, घर में बैठे हो दूर हो सकती हैं, उन कामों को करते जाएं। और सुरक्षा के उपाय तो सरकार भी बता रही है, <clears throat> टीवी चैनल पर भी आ रहा है, उन चीज़ों को करते रहें। और इस समय चूंकि मैं अभी घर पर हूँ और बहुत सारी व्यवस्थाओं से, कुव्यवस्थाओं से भी जूझ रहा हूँ, तो कुछ बातें जो सरकार तक पहुँचाना चाहता हूँ वो ये हैं कि हम जानते हैं कि सरकार ने लॉकडाउन कर दिया है और <clears throat> लॉकडाउन करने के बाद भी बहुत सारी अव्यवस्थाएं सामने आ रही हैं। तो इन अव्यवस्थाओं में सरकार को कुछ नीतियां बनानी चाहिए जो अति आवश्यक हैं, अन्यथा इस लॉकडाउन का कोई फ़ायदा नहीं हो पाएगा। तो जैसे कि <clears throat> सारी मशीनरी, सारी सरकारी तंत्र इसी और उन्मुख है, तो मेरा भी कहना यह है कि ज़रूरी नहीं है कि उसी तरफ ध्यान केंद्रित किया जाए जिस तरफ ये बीमारी है। जिस तरफ ये बीमारी नहीं है और जहां होने की संभावना है उस तरफ भी सरकार का ध्यान होना चाहिए। जैसे कि मैं ये जानता हूँ कि सरकार के पास बहुत बड़ा तंत्र है, बहुत पैसे हैं, बहुत सारी नीतियां हैं, बहुत सारी शक्ति है। उस शक्ति का सदुपयोग और जो संभावित शक्ति है उसका सदुपयोग किया जा, जैसे कि उत्तराखंड के संदर्भ में यदि कहूँ तो उत्तराखंड गाँवों का राज्य है, पहाड़ों का राज्य है। तो यहाँ गांव-गांव को सुरक्षित करके इस समस्या से निपटारा इस समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। और जो शहरी इलाके हैं, उस शहरी इलाके में भी कुछ जो हमारे युवा शक्ति है, इस सरकारी मशीनरी है, उसका सदुपयोग करके इन चीज़ों से मुक्ति पाई जा सकती है। हम लोग देख रहे हैं कि जब से ये लॉकडाउन हुआ है, बहुत सारी अव्यवस्थाएं सामने आ रही हैं। पूरा एक मानसिक तनाव का माहौल बन गया है। लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि जो चीज़ें हैं उनको अति आवश्यक, किस आदमी को अति ज़रूरत है और किस आदमी को थोड़ा शांत रह के चीज़ों से निपटा, चीज़ों से समाधान पाना चाहिए। तो इसके लिए सरकारी तंत्र यदि पूर्ण नियोजित तरीके से काम करे तो बहुत सारी बाधाएं दूर हो सकती हैं और जो लोगों के मन में तनाव पैदा हो गया है और उस तनाव से जो संभावित खतरे हैं उनसे भी दूर निपटा जा सकता है। मैं <clears throat> मेरी भी तबीयत ठीक नहीं है तो थोड़े से दो तीन उदाहरण देना चाहता हूँ। जैसे कि बहुत सारे लोग अभी बहुत जगह फंसे पड़े हुए हैं, तो मेरा सरकार से निवेदन है और जागरूक लोगों से भी निवेदन है कि जैसे सरकार एक नंबर जारी करे, उस नंबर में उस व्यक्ति की पहचान संबंधी और अनुमति संबंधी चीज़ भेज दे। तो इस तरह से जब भी वो कहीं से गुजरेगा तो उसकी सुरक्षा के साथ उसको अपने स्थान तक पहुंचाया जाए किस तरह से भी, ताकि ना उसे गांव में समस्या आए, ना पुलिस वालों के साथ समस्या आए, ना रास्ते में समस्या आए। ये एक तरीका हो सकता है। दूसरा तरीका, दूसरा ये है कि जैसे हम लोग गांव में रहते हैं, गांव में एक गांव में बहुत सारे कर्मचारी एक गांव में होते हैं, जैसे प्रधान होता है, पंच होते हैं, आशा कार्यकर्त्री है, आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री है, और सरकारी मशीनरी आ करके सैनिटाइज करे, कुछ व्यवस्था करे, इन सब को लेकर के उधर। और हम भी हैं, हम जैसे नौजवान जो इन चीज़ों में अपनी योग्यता इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उनको ले ले। इस तरह से गांव-गांव को यदि सुरक्षित कर दिया जाएगा, एक छोटे-छोटे को लेकर इकाई-इकाई के रूप में किया जाएगा, तो बहुत बड़ी एक संरचना, एक सुरक्षा पैदा हो सकती है। और यदि यहाँ सुरक्षा हो गई, यहाँ हमें क्लियर पता चल जाता है कि यहाँ कोई खतरा नहीं है, तो इस तरह से उनकी जो एक तनावपूर्ण ज़िंदगी है उससे आराम मिलेगा और कई चीज़ें होंगी। और गांव में भी किसी किसी को बीमारी हो जा रही है तो वो पूरा गांव उस तनाव में आ जा रहा है, कहीं इसको तो मतलब एक साइकोलॉजिकल जो तनाव हो जाता है वो चीज़ हो जा रही है। तो इसके लिए गांव में तो आप जानते हैं, मैं कहना नहीं चाहूँगा, लेकिन हम जानते हैं उत्तराखंड में सरकारी अस्पतालों के और दवाइयों की क्या दशा है। तो इस तरह से यदि व्यक्ति व्यक्ति को सुरक्षा दी जाए, और आसान है सुरक्षा देना, बहुत कठिन नहीं है, तो इस तरह से इन चीज़ों से निपटाया जा सकता है। <clears throat> दूसरा मैं यह भी कह कहना चाहूँगा कि इस माहौल में कई लोग अपनी नफ़रत की चीज़ें फैला रहे हैं, तो उनसे निवेदन है मेरा कि कृपया ये नफ़रत की चीज़ें न फैलाएं। जहाँ तक हो सकता है सही चीज़, सही इंफॉर्मेशन और प्रामाणिक जानकारी ही साझा करें। और कुछ लोग इसमें राजनीतिक धब्बेदारी चीज़ कर रहे हैं तो उन चीज़ों का न करें, ये भी निवेदन है। और दूसरा मेरा ये निवेदन है कि जो लोग घर में हैं, प्लीज़, हम जानते हैं कि हम बहुत सारे संबंधों रिश्तों से घिरे हुए हैं, तो उन संबंधों के साथ आपसी व्यवहार कीजिए, बातचीत कीजिए, मनमुटावों को सुलझाइए और इस समय का सदुपयोग कीजिए। थोड़ी सी इस अवस्था में इतनी बातें आप तक साझा कर पाया हूँ, तो यदि आपको सही लगता हो तो आशीर्वाद दीजिएगा। अपने जितनी भी बातें थी हैं तो बहुत कुछ, लेकिन एकदम समेट नहीं पा रहा हूँ, थोड़ी सी दिक्कतें हैं, तो आपसे इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार।